Hello everyone, welcome back to my channel Puja ki zindagi. तो कैसे हो आप सब? आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ घरेलू health tips. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इंसान के लिए सेहत उसका सबसे बड़ा खजाना होता है। आज के दौर में लाइफ स्टाइल में बदलाव से जो बीमारियाँ पहले ओल्ड एज में होती थी वो अब युवाओं को होने लगी है। इनमें बीपी, डायबिटीज़ और हृदय रोग प्रमुख है। पुराने ज़माने में लोग डॉक्टरों के पास कम जाते थे और दादी के नुस्खों से ही चंगे हो रहते थे। ऐसा नहीं है कि ये नुस्खे काम करना बंद कर दिए हैं। हकीकत ये है कि हम उन्हें अब आजमा नहीं रहे हैं। आइए कुछ ऐसे नुस्खों के बारे में जानें जिनसे बड़ी से बड़ी बीमारी भी छूमंतर हो जाएगी। नंबर वन, केवल सेंधा नमक प्रयोग करें, थायराइड, बीपी और पेट ठीक होगा। नंबर टू, केवल स्टील के कुकर ही प्रयोग करें, अल्युमिनियम में मिले हुए लेड से होने वाले नुकसानों से बचेंगे। नंबर थ्री, रिफाइंड तेल के बजाय केवल तिल, मूंगफली, सरसों और नारियल का प्रयोग करें। रिफाइंड में बहुत केमिकल होते हैं जो शरीर में कई तरह की बीमारियां पैदा करते हैं। नंबर फोर, सोयाबीन बड़ी को दो घंटे भिगोकर मसल कर जहरीली झाग निकाल कर ही प्रयोग करें। नंबर फाइव, रसोई में एग्जॉस्ट फैन ज़रूरी है, प्रदूषित हवा बाहर करें। नंबर सिक्स, काम करते समय समय को अच्छा लगने वाला संगीत चलाएं, खाने में भी अच्छा प्रभाव आएगा और थकान भी कम होगी। नंबर सेवन, देसी गाय के घी का प्रयोग करें, अनेक अनेक रोग दूर होंगे, वजन नहीं बढ़ता। नंबर एट, ज़्यादा से ज़्यादा मीठी नीम करी पत्ती अपने सब्जियों में डालें, सभी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। नंबर नाइन, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लोहे की कढ़ाई में ही बनाएं, आयरन की कभी नहीं होगी। नंबर टेन, भोजन का समय निश्चित करें, पेट ठीक रहेगा। नंबर एलेवन, भोजन के बीच बात ना करें, भोजन ज़्यादा पोषण देगा। नंबर ट्वेल्व, नाश्ते में अंकुरित अन्न शामिल करें, पोषक विटामिन और फाइबर मिलेंगे। नंबर थर्टीन, सुबह के खाने के साथ देसी गाय के दूध का बना ताज़ा दही ले, पेट ठीक रहेगा। नंबर फोर्टीन, चीनी कम से कम प्रयोग करें, ताउम्र हड्डियाँ ठीक रहेंगी। नंबर फिफ्टीन, चीनी की जगह बिना मसाले का गुड़ या देसी शक्कर ले। नंबर सिक्सटीन, छौंक में राई के साथ कलौंजी का भी प्रयोग करें, फायदे इतने कि लिख ही नहीं सकते। नंबर सेवनटीन, चाय की जगह आयुर्वेदिक पेय की आदत बनाएं, वो निरोग रहेंगे। नंबर एटीन, एक डस्टबिन रसोई में और एक बाहर रखें, सोने से पहले रसोई का कचरा बाहर के डस्टबिन में डालें।
नंबर नाइनटीन, रसोई में घुसते ही नाक में घी या सरसों का तेल लगाए, सिर और फेफड़े स्वस्थ रहेंगे। नंबर ट्वेंटी, करेला, मेथी और मूली यानी करवी सब्जियां भी खाएं, रक्त शुद्ध रहेगा। नंबर ट्वेंटी वन, मटके वाले से ज़्यादा ठंडा पानी ना पिए, दांत ठीक रहेंगे। नंबर ट्वेंटी टू, प्लास्टिक और अल्युमिनियम रसोई से हटाए, दोनों कैंसर के बड़े कारक हैं। नंबर ट्वेंटी थ्री, माइक्रोवेव ओवन का प्रयोग कैंसर कारक है। नंबर ट्वेंटी फोर, खाने की ठंडी चीज़ें कम से कम खाएं, पेट और दांत की वो खराब करती है। नंबर ट्वेंटी फाइव, बाहर का खाना बहुत हानिकारक है, खाना हमेशा सब घर पर ही बनाएं। नंबर ट्वेंटी सिक्स, तली चीज़ें छोड़ें, वजन नियंत्रित और एसिडिटी ठीक रहेगी। नंबर ट्वेंटी सेवन, मैदा, बेसन, छोले, राजमा और उड़द कम खाएं, गैस की समस्या से बचेंगे। नंबर ट्वेंटी एट, अदरक अजवाइन का प्रयोग बढ़ाएं, गैस और शरीर के दर्द कम होंगे। नंबर ट्वेंटी नाइन, बिना कलौंजी वाला अचार हानिकारक होता है। नंबर थर्टी, पानी का फिल्टर रो हानिकारक है, यूवी वाला ही प्रयोग करें। नंबर थर्टी वन, रात को आधा चम्मच त्रिफला एक कप पानी में डालकर रखें, सुबह कपड़े से छानकर इस जल में आंखें धोएं, चश्मा उतर जाएगा। छानने के बाद जो पाउडर बचे उसे फिर एक गिलास पानी में डालकर रख दे, रात को पी जाए, पेट साफ होगा, कोई रोग एक साल से नहीं रहेगा। नंबर थर्टी टू, सुबह रसोई में चप्पल न पहने, शुद्धता भी एक्यूप्रेशर भी। नंबर थर्टी थ्री, रात का भिगोया आधा चम्मच कच्चा जीरा सुबह खाली पेट चबाकर वही पानी पिए, एसिडिटी खत्म। नंबर थर्टी फोर, एक्सप्रेशर वाले पिरामिड प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर खाना बनाने की आदत बना ले तो भी सब बीमारियां शरीर से निकल जाएगी। नंबर थर्टी फाइव, चौथाई चम्मच दालचीनी का कुल उपयोग दिन भर में किसी भी रूप में करने पर निरोगी रहेंगे। नंबर थर्टी सिक्स, रसोई के मसालों में से बनी मसाला चाय स्वास्थ्यवर्धक है। नंबर थर्टी सेवन, सर्दियों में नाखून के बराबर जावित्री चूसने से सर्दी के असर से बचाव होगा। नंबर थर्टी टू, सर्दी से में बाहर जाते समय दो चुटकी अजवाइन मुंह में रखकर निकलिए, सर्दी से नुकसान नहीं होगा। नंबर थर्टी नाइन, रस निकलने नींबू के चौथाई टुकड़े में जरा सी हल्दी, नमक व फिटकरी रखकर दांत मलने से दांतों का कोई भी रोग नहीं रहेगा। नंबर फोर्टी, कभी-कभी नमक हल्दी में दो बूंद सरसों का तेल डालकर दांतों को उंगली से साफ करें, दांतों का कोई रोग टिक नहीं सकता। नंबर फोर्टी वन, बुखार में एक लीटर पानी उबालकर टू फिफ्टी एम एल कर ले। साधारण ताप पर आ जाने पर रोगी को थोड़ा-थोड़ा दे, दवा का काम करेगा। नंबर फोर्टी टू, सुबह के खाने के साथ घर का जमाया देसी गाय का ताज़ा दही जरूर शामिल करें, प्रोबायोटिक का काम करेगा।
तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की यूज़फुल वीडियो। आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करिएगा और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं भी आपको फिर मिलती हूँ किसी न्यू वीडियो में किसी टिप्स या ब्लॉग के साथ। वीडियो को पूरा देखने के thank you so much. Radhe Radhe, bye bye.